इस वीडियो में हम Sea Floor Spreading theory को स्टडी करेंगे। पिछले वीडियो में हमने post drift studies यानी कन्वेक्शनल करंट थ्योरी और सी फ्लोर मैपिंग की फाइंडिंग्स को समझा। वर्ल्ड वॉर टू के बाद पहली बार साइंटिस्ट उस समय अवेलेबल मेथड से सी फ्लोर को एक्सप्लोर कर रहे थे। 1950 में मेरी थार्प और ब्रूस हेसन ने सोनार टेक्निक का प्रयोग करके अटलांटिक ओशन बेड का पहला बैथीमेट्रिक मैप तैयार किया। ओशंस की डेप्थ और पानी के नीचे के लैंडफॉर्म्स के स्टडी को बैथीमेट्री कहते हैं। साइंटिस्ट और जियोग्राफर्स ने सी फ्लोर पर बहुत डाइवर्स लैंडफॉर्म्स को ऑब्जर्व किया। इनफैक्ट वे कॉन्टिनेंट से भी ज़्यादा डाइवर्स थे। यहाँ हम उन लैंडफॉर्म्स का क्विक रिव्यू करेंगे। कॉन्टिनेंटल मार्जिन, ये कॉन्टिनेंटल शोर्स और डीप ओशन बेसिन्स के बीच का ट्रांजिशन एरिया है। इन मार्जिन्स पर उन्होंने continental shelf, continental slope, continental rise और डीप सी ट्रेंचेस जैसे लैंडफॉर्म्स को पाया। ट्रेंचेस यानी समुद्र की सबसे निचली और डीप जगह। अबिसल प्लेन्स वो विशाल मैदान है जो कॉन्टिनेंटल मार्जिन्स और मिड ओशनिक रिजेस के बीच स्थित है। और मिड ओशनिक रिजेस जो बहुत बड़ी लंबी माउंटेन रेंजेस है जिसके शिखर पर यानी टॉप पर सेंट्रल रिफ्ट सिस्टम होती है। रिफ्ट यानी दरार, उनका स्लोप और प्लेटाव फ्रैक्चर्ड होता है। ये रिफ्ट्स या दरारें इंटेंस वोल्केनिक एक्टिविटी का स्थान होती है। पोस्ट ड्रिफ्ट स्टडी से खासकर सी फ्लोर के मैपिंग और ओशनिक फ्लोर के पैलियोमैग्नेटिक स्टडी से कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस मिले। पैलियोमैग्नेटिक मतलब रॉक्स के उन मैग्नेटिज्म का स्टडी जो उन रॉक्स में तब इंड्यूस होता है जब वो रॉक्स फॉर्म होते हैं। तो इसमें पहली ऑब्जर्वेशन थी कि मिड ओशनिक रीजेस में ज्वालामुखी के इरप्शंस कॉमन है और वे सी फ्लोर पर भारी मात्रा में मैग्मा लाते हैं। दूसरी, मिड ओशनिक रीजेस से इक्विडिस्टेंट रॉक्स अपनी एज, केमिकल कॉम्पोजिशन और मैग्नेटिज्म में रिमार्केबल सिमिलैरिटी दिखाते हैं। और सबसे सरप्राइजिंग ऑब्जर्वेशन ये थी कि ओशनिक क्रस्ट की रॉक्स की एज मैक्सिमम 200 मिलियन ईयर्स की थी, जबकि कॉन्टिनेंटल रॉक्स 3200 मिलियन ईयर्स पुरानी थी। चौथी ये कि सी फ्लोर पर सेडिमेंट्स अनएक्सपेक्टेडली बहुत थिन थी। साइंटिस्ट का एक्सपेक्टेशन था कि ओशन फ्लोर पर सेडिमेंट्स में बहुत पुरानी लेयर्स होंगी, लेकिन वे भी मैक्सिमम 200 मिलियन वर्ष पुरानी पाई गई। और पांचवा, डीप ट्रेंचेस के अर्थक्वेक्स का सेंटर बहुत डीप है, जबकि मिड ओशनिक रीजेस के अर्थक्वेक का सेंटर शैलो है। इन ऑब्जर्वेशंस के आधार पर हैरी हेस और रॉबर्ट डीट्स ने 1961 में अपनी थ्योरी प्रपोज की, जिसे Sea Floor Spreading के नाम से जाना जाता है। हेस और डीट्स ने प्रपोज किया कि ओशनिक रीजेस के टॉप पर लावा के कंटिन्यूअस इरप्शन से ओशनिक क्रस्ट रप्चर हो जाती है और नए लावा उसमें फंस जाते हैं। रिज में बनने वाले प्रेशर से रिज के दोनों साइड्स एक दूसरे से दूर पुश होती है और इस प्रकार सी फ्लोर स्प्रेड होता है या फैलता है। लेकिन एक सी फ्लोर के स्प्रेड होने से दूसरे सी फ्लोर का श्रिंकिंग नहीं होता।
हेज ने इसके कारण के बारे में भी सोचा। उन्होंने प्रपोज किया कि रिज पर वोल्केनिक इरप्शन के कारण स्प्रेड होने वाला ओशनिक क्रस्ट कॉन्टिनेंट के पास ट्रेंचेस में कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे डूब जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? ओशनिक क्रस्ट की थिकनेस कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की कंपैरिजन में बहुत कम है, लेकिन फिर भी ओशनिक क्रस्ट कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की कंपैरिजन में हेवी है। इसलिए जहां ओशनिक क्रस्ट और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट मिलते हैं वहां स्प्रेड होने वाला ओशनिक क्रस्ट कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के अगेंस्ट पुश होता रहता है और एक समय पर वो अपने वजन के कारण कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे दब जाता है। इसे सबडक्शन कहते हैं। इसका अर्थ है कि ओशनिक क्रस्ट धीरे धीरे रिज से दूर चली जाती है और फाइनली कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे चली जाती है और ओशनिक रॉक्स को वापस मैग्मा में बदल देती है। रिज पर बनने वाले नए रॉक्स स्प्रेडिंग के कारण कॉन्टिनेंट्स की ओर बहुत स्लोली मूव होते हैं और फाइनली कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे सबडक्ट हो जाते हैं। क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस प्रोसेस को कितना समय लगता होगा? लगभग 200 मिलियन ईयर्स। इसका मतलब है कि इस अवधि में पूरा ओशनिक क्रस्ट कॉन्टिनेंटल क्रस्ट के नीचे गायब हो जाता है। इसलिए किसी भी समय हम सी फ्लोर का स्टडी करते हैं तो हमें 200 मिलियन वर्ष से अधिक पुरानी रॉक्स नहीं मिलती।